दूसरे टेस्ट के बीच विराज कोहली ने लिया बड़ा फैसला, क्रिकेट फैंस को नहीं हुआ यकीन टीम इंडिया और वेस्ट इंडिस के बीच टेस्ट सीरीज का दूसरा मैच क्विंस पार्क ओवर स्टेडियम में खेला जा रहा है टीम इंडिया के लिए टेस्ट फॉर्मेट में चौथे नमबर पर विराज कोहली बल्ले बाजी करते हैं लेकिन वेस्ट इंडिस के खिलाव दूसरे टेस्ट की दूसरी पारी में विराज कोहली की जगे इशान किशन बल्ले बाजी करते हुए दिखे इशान किशन को चौते नमबर पर बल्ले बाजी करते देख हर कोई हैरान रहे गया हाला कि मैच खत्म होने के बाद इशान किशन ने खुद इस बात का खुलासा किया कि क्यूं वो विराट के जगे पर खेले इशान ने कहा कि ये मेरे लिए बहुत खास था मुझे पता था कि टीम को मुझसे क्या चाहिए सबने मुझे बैक किया विराट ने मुझे बैक किया और कहा कि जाकर अपना गेम खेलो उमीद है कि कल हम गेम खत्म कर लेंगे विराट भाई ने पहल की और कहा कि मुझे जाना चाहिए भारत की और से दूसरी पारी में काफी आक्रमक रवाया देखने को मिला जिसके चलते विराट ने अपनी जगे इशान को बल्ले बाजी पर भेजने का फैसला किया इशान किशन ने भी चौथे नमबर पर बल्ले बाजी करते हुए 34 गेंदों में 4 चौके और एक छक्के दी मदद से नाबाद 52 रन बनाए